चलें जी, अब फिर वापस आते हैं I F R S I S twenty one पे। क्वेश्चन कर रहे थे हम नाइन कंप्लीट करते हैं उसको, फिर थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी घर जाके करोगे आज?
सर अफ्तारी ना अफ्तारी की ना ही सब
हाँ हाँ ना ही और क्या, आज घर जाओ जाके करोगे।
घर में लेट पहुंचता है ना।
कोई नहीं, मैंने भी रास्ते में करनी है, कहीं दरमियान में फिर <laughs> देता हूँ तुम्हें ईदी।
वही मैं कह रहा हूँ रास्ते में कर लो मैं ना आप दे दूँ साथ।
ये ईदी तो दी I F R S सोलह का सारा काम करके आना है।
कहाँ?
एफ आर वन वालों को तो मैंने क्वेश्चन वाइज लिख कर ईदी दी है इस दफ़ा।
उसके लिए
I S सोलह में ये ये क्वेश्चंस करके आना, I S छत्तीस में तो ये करके आना।
तो वो नए नए आए।
हाँ तो आप लोग पुराने, आपको मैंने आप पे छोड़ दिया कि आप क्या क्या करके आते हैं। अच्छा जी, ज़्यादा काम नहीं करेंगे, ठीक है, एक्स्ट्रा क्लास भी आज नहीं पढ़ेंगे। अरे आपने घर भी जाना है, तीन बजे की बस भी है,
हम्म। पैकिंग
पैकिंग भी करनी है ना, जल्दी करके भी छोड़ देता हूँ बस। ये दो छोटे छोटे सवाल करेंगे, थोड़ी सी रिवीजन हमने करनी है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी की, उसके ऊपर I S twenty one apply करेंगे, फिर छुट्टी बस। ओके, शुरू करते हैं ये काम, ठीक है। अच्छा जी, ये क्वेश्चन नाइन हमने कल शुरू कर रखा था, दो पार्ट्स किए थे कल इसके, और क्लास का वक्त
समाप्त हो।
समाप्त हो गया था, समाप्त हो गया था। अच्छा यार, एक बात तो बताओ, परपेचुअल सिस्टम फॉलो करने वाले एक बंदे ने इन्वेंट्री परचेज की है, क्या एंट्री पास करेगा?
इन्वेंट्री डेबिट
हाँ शुक्र है ध्यान से सुना था आपने, परपेचुअल सिस्टम फॉलो करने वाला। इन्वेंट्री डेबिट
क्रेडिट और क्रेडिट
कैश ही कर लो, पैंतालीस रुपए की हमने ये चीज़ खरीदी, ठीक है। फिर अब दूसरे ने मोबाइल उठा लिया है। अच्छा नाराज़ क्यों होते हो, कुछ भी है, किताब तो नहीं है ना, क्लास तो नहीं है ना, बीच में से कागज़ है बस। सेल,
debtor debit
sale की एक एंट्री नहीं होगी, पूरी एंट्री महमूद आपने बोली ही नहीं, दो एंट्रीज होंगी। पहली एंट्री होगी cash ही करो ना, अब ऊपर कैश है तो फिर मैं, मैं कैश पे ही चलता हूँ, ठीक है।
debtor debit sales credit
उधार बंद है, उधार एक जंग है इसलिए बंद है।
जंग है इसलिए बात। Sales credit sales credit
cash debit sales credit, कितने की बेची आपने?
सौ।
पच-, पचपन कर लो, पा-, पाँच का सिरा बना दिया था, ठीक है। और साथ ही दूसरी entry cost of sales debit inventory credit, ये किससे जी?
Cost of sale debit inventory inventory cost से पैंतालीस से।
कॉस्ट।
ठीक है, इस तरह से जो इन्वेंट्री आई थी ये तो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है ना। सेल और cost of sale profit loss में जाएंगे, नेट होंगे, जीपी निकल आएगा। ओके,
ओके।
तो ये इन्वेंट्री ख़रीदने की एंट्रीज करता है वो बंदा जो परपेचुअल सिस्टम को फॉलो कर रहा हो। ठीक है, चलो चलो जी पॉइंट बी कर दो फिर अब जल्दी से। जी पेज नंबर 454 है जी, कल से चल रहा है ये सवाल तो। ओए होए, ये चेक करो ये कैसे मैंने गोल दायरा लगाया और ये क्या बन गया। ये तो सीधा हो गया। ने कहा बस कर दो। ओए होए, ओए होए। मैंने कहा जान दे, नाराज हो गया। सवाल कर ले, मैं खेलने लग गया था। ऑन सत्ताईस फरवरी अठारह M Z A limited sold goods which had costed rupees छियालीस हज़ार। इसको भी कन्वर्ट किया, खुदा के, खुदा के बंदो रुपीज़ में है ऑलरेडी।
नो सर। इधर ऑलरेडी रुपीज में।
ये पढ़ेंगे इंशाल्लाह ईद के बाद, अब आप आएंगे ना आपको पढ़ाऊँगा कि प्रेजेंटेशन करेंसी क्या होती है, फंक्शनल करेंसी क्या होती है, फॉरेन करेंसी क्या होती है। ये थोड़ा सा डिफरेंस हैं, लेकिन वो इंशाल्लाह मसला नहीं होगा, पढ़ते पढ़ते ही बस बीच में देख लेंगे। और फिर ये भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह ईद के बाद, जिस दिन आपने आना है उस दिन की बातें बता रहा हूँ, टाइम से आ जाना। ये भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह कि आ, किस किन एसेट्स को हम जो है वो रीमेजर कर रही ट्रांसलेट करते हैं, किन को नहीं करते। थोड़ी सी बात की भी थी कल, ठीक है, थोड़ी सी बात की थी कल। सत्ताईस फरवरी अठारह सोल्ड गुड्स फॉर चार लाख छिहत्तर हज़ार क्राम्स। द प्रोसीड्स बाद में देखते हैं, पहले तो सत्ताईस फरवरी को बेच लो, ठीक है। तो ये कौन सा पार्ट है? बी जी, सत्ताईस फरवरी दो हज़ार अठारह जी। डेटर, ये उधार पे है जी, डेटर डेबिट सेल्स क्रेडिट।
जी बताएंगे जी सेल कितने पे हुई है?
बहुत सारा
चार लाख छिहत्तर हज़ार क्रैम्स। हाँ, डिवाइडेड क्यों भाई, डिवाइडेड क्यों? क्योंकि वन लिखा हुआ है रुपीस के साथ, लोकल करेंसी के साथ, तो हम डिवाइड वाला काम करते हैं, इनडायरेक्ट मेथड जिसको बोला था हमने, ऐसे ही है।
वो रुपीज़
तो डिवाइडेड बाय, अब सत्ताईस फरवरी को, सत्ताईस फरवरी को क्रैम्स, ठीक है, डिवाइड बाय फाइव। जी बताएं, पचानवे हज़ार दो सौ, ठीक है। लेकिन इसी दिन एक और एंट्री भी आपको करनी पड़ेगी। हाँ जी, cost of sale debit, inventory credit, पचानवे हज़ार दो सौ से, पचानवे हज़ार दो सौ से नहीं करेंगे, कॉस्ट से करनी है, लेकिन कॉस्ट को भी कन्वर्ट करना पड़ेगा, ऑलरेडी कन्वर्टेड है, तो छियालीस हज़ार दो सौ है ना, छियालीस, छियालीस हज़ार कॉस्ट ऑफ सेल्स डेबिट और इन्वेंट्री क्रेडिट।
cost of sale cost sir already छियालीस है
ठीक हो गया, दो एंट्रीज हो गई। और फिर कहता है the proceeds were received on पच्चीस मई, हमारा ईयर एंड है इकतीस दिसंबर ना, रिसीट्स हो गई हैं पच्चीस मई को, तो पच्चीस मई दो हज़ार अट्ठारह पर पैसे आ गए। एंट्री क्या करोगे, कैश आ गया है जी, कैश डेबिट, और फिर जो डेटर थे वो अब नहीं रहे, ठीक है। लेकिन आपको मैंने क्या समझाया था, जब सेटलमेंट डेट हो तो पहले कैश, ठीक है।
पहले क्या
तो कितने क्रैम्स थे ये जो हमें रिसीव हुए होने एनवेलप में, चार लाख छिहत्तर, इनको कन्वर्ट कराने जाना है ना हमने, ठीक है।
चार लाख
अब पच्चीस मई दो हज़ार अठारह पर सिक्स पॉइंट एट पे क्रैम का रेट है, ठीक है जी, तो सिक्स पॉइंट एट इधर लिख दिया हमने जी। क्या आता है,
सत्तर हज़ार
सत्तर हज़ार। डेटर कितने पर स्टैंड कर रहा था,
नाइन्टी
खुशियाँ चढ़ जाएंगी आपको, गम सवार हो जाएंगे भाईजान।
नो सर
जिससे पचानवे हज़ार आना था अब उससे सिर्फ सत्तर हज़ार रिसीव हुआ, तो नुकसान हो गया जी, नुकसान हो गया, नुकसान।
सत्तर
इसका नाम क्या है?
Exchange loss
exchange loss, profit and loss में कितना जी?
पच्चीस हज़ार
ओहो, अखीर हो गई। तो ये भाई सेल की दो एंट्रीज हैं। तो कभी भी आपको, अब ये लिख लो, असल बात लिखने वाली तो अब आई है। ये दो क्यों एंट्रीज की हैं मैंने, क्यों एंट्रीज की हैं जी दो मैंने, कहाँ लिखा हुआ है परपेचुअल, क्यों अज्यूम किया, पिछले किस सवाल में क्यों नहीं किया?
परपेचुअल अज्यूम करें सर अलग कॉस्ट दी गई
कॉस्ट दी गई है भाई। अगर सवाल में कॉस्ट गिवन होगी तो हमने परपेचुअल सिस्टम वाली दो एंट्रीज किया करनी है सेल की, ठीक है? ओके, ये सेल की दो एंट्रीज क्यों की हमने, इसके बारे में लिख लो। अगर सवाल में अलग से कॉस्ट गिवन होगी, अगर सवाल में कॉस्ट अलग से गिवन होगी, अगर सवाल में अलग से कॉस्ट गिवन होगी तो परपेचुअल सिस्टम वाली दो एंट्रीज किया करेंगे। ओके डन। चलो फिर अब तो देर नहीं लगेगी, सी भी कर दो। ओहो, इसको रीट्रांसलेट तो करवाओ इकतीस दिसंबर पे।
सी हो गया
किस चीज़ को करना है रीट्रांसलेट? कोई चीज़ पढ़ी है? पढ़ा ही कुछ नहीं। चले जी, इंपॉर्टेंट लग रही है आज की क्लास, जो सवाल हमने कर दिया है ना आज, कसम से मज़ा आ गया। और जो पढ़े बगैर आएगा, हमें तो वैसे चीज़ें याद थी, ताज़ा ताज़ा हमने पढ़ लिया। जिन्होंने डिले कर दिया, ईद के बाद की कोशिश की, उनको वैसे ही चीज़ें भूली होनी। ना उन्होंने होमवर्क करना है, उन्होंने कहा ना होमवर्क तो है ही कोई नहीं, मिला ही कोई नहीं। क्या ख्याल है? आप तो ईद का दिन एंजॉय कर लीजिएगा, उससे पिछला और उसके बाद वाला दिन आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। घर घूमना फिरना भी ज़रूर, पर शाम को जब घर आओ ना तो ज़्यादा सोने की बजाय थोड़ा सा सो जाना, थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है।
जी सर।
इंजॉय भी करना, काम भी करना। आगे जी सी कर दें जी मुझे जल्दी से, ऐसे ना करना <laughs> सी कर दो, सी पार्ट सॉल्व कर दें। ये क्या हो, शर्म करो कुछ, शर्म करो, चलना बस कर दो, अब सॉल्व करो, सी फॉर सॉल्व कर दो। <laughs> हाँ जी, कोई है खैर खबर? कितने बच्चे कर चुके? एक बच्चे कर चुके हैं, कोई नहीं आए भी कितने को नहीं। आज टेन परसेंट पॉपुलेशन आई है मेरी क्लास,
आर वन में
तकरीबन more than fifty sixty percent.
शौक है।
Good attendance F R one की। जी पार्ट सी करें शुरू। और इत्तेफाक से आज बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था एफ आर वन का,
क्या करा?
रिवर्सल ऑफ इम्पेयरमेंट। उसमें फिर नए मेथड से दोनों तरह से काम किया है, और फिर एक हैवी किस्म का सवाल उसमें mid of the year impairment जिसमें आती है, जो आपको टेस्ट में दिया था किसी ज़माने में शायद, स्टार पी एल सी के क्या। ओके बस कर दें अब, बस कर दें। यकम दो सितंबर अठारह, M Z A limited sold goods which costed होना चाहिए था रुपीज़ सत्रह हज़ार, कॉस्ट कितनी है सत्रह हज़ार, फॉर तिरपन तीन सौ सड़सठ तीन सौ छिहत्तर सैरल्स to the company whose blah blah, the amount is outstanding at इकतीस दिसंबर और फिर अगले साल में रिसीव हो गई। तो दो सितंबर,
सितंबर दो हज़ार अठारह।
दो सितंबर अठारह, डेटर डेबिट सेल क्रेडिट।
चौबीस हज़ार।
अब कितने सैरल्स हैं? तिरपन तीन सौ छिहत्तर भाईजान, रुपीज़ में रिकॉर्ड करना है पहले सेल को, फिर कॉस्ट ऑफ सेल की बात करेंगे। तो सैरल्स दो सितंबर पर रेट है two point two two four divided by two point two two four. जी अच्छा यही बनता था एग्जैक्ट ट्वेंटी फोर थाउजेंड से डेटर डेबिट सेल क्रेडिट, और इसी दिन कॉस्ट ऑफ सेल डेबिट और इन्वेंट्री क्रेडिट।
यस सर।
कितनी कॉस्ट गिवन है जी? सत्रह हज़ार।
ठीक हो गया। उसके बाद इकतीस दिसंबर आ गया और इकतीस दिसंबर अठारह पर कह रहे हैं जी ये अमाउंट अभी तक आउटस्टैंडिंग है, तो क्या करेंगे, वर्सेस वाली कैलकुलेशन कर लेंगे। क्या करेंगे जी, वर्सेस वाली कैलकुलेशन कर लेंगे। तो दो लाइनें छोड़ दी, दो ही होती हैं, लॉस होगा या गेन होगा, ठीक है ना, एट ए टाइम देखते हैं, देखते हैं। फ़िलहाल तो, फ़िलहाल तो चौबीस हज़ार जो था वो पुराना है, हमने कहा जी तिरपन तीन सौ छिहत्तर जो है इसको रीट्रांसलेट कर लें, क्योंकि रुपीज़ के साथ वन लगा हुआ है लोकल करेंसी के साथ, तो डिवाइड से चल रहे हैं। तो इकतीस दिसंबर अठारह पर two point two five divide by two point two five, क्या आंसर आया जी,
तेईस हज़ार सात सौ
तीस, तेईस, ट्वेंटी थ्री, तेईस हज़ार।
सात सौ
ये जी नई लाइबिलिटी, न्यू, ऐसे ही है, एसेट है।
लाइबिलिटी नहीं।
अच्छा पहले कितने पे था, चलो फिर लाइबिलिटी नहीं है तो फिर तो गम ही है।
चौबीस हज़ार।
आपकी ओल्ड रिसीवेबल की अमाउंट थी चौबीस हज़ार, कम होकर तेईस हो गई, तो खुशी या गम, डेटर कम करोगे या बढ़ाओगे, कितने से, टू सेवेंटी, तो ये क्या हो गया जी, एक्सचेंज लॉस। ठीक हो गया जी। अच्छा वैसे आ, सवाल की रिक्वायरमेंट तो है सिर्फ, सिर्फ इकतीस दिसंबर अठारह तक की एंट्रीज, लेकिन चलो प्रैक्टिस हो जाएगी ज़रा, हम अगले साल पे चले जाते हैं। वो कहता है जी यहाँ रेट भी नहीं गिवन था, यहाँ पे लेकिन गिवन है। The amount was outstanding at इकतीस दिसंबर but proceeds were received in SARLs on सात फरवरी अगला साल उन्नीस, when exchange rate was इतना। तो ऐसे ही सात फरवरी की एक एंट्री कर लेते हैं, ये not required. क्या
फिर कमी नहीं।
गमी देनी, प्रैक्टिस करानी है भाई, गमी तो फिर खुशी गम तो साथ साथ ही चलते हैं। तो किस दिन जी, सात फरवरी दो हज़ार उन्नीस।
दो हज़ार उन्नीस।
आ गया जी, आ गया, आ गया वो जिसका इंतज़ार था, सैरल्स वाला, सैरल्स वाला एनवेलोप आ गया। उसमें देखा खोलकर तो गिवन है, कितने थे उतने ही थे, जितने थे उतने, तिरपन हज़ार तीन सौ,
छिहत्तर।
तीन सौ छिहत्तर सर। इस दिन पता किया फ़ोन करके मनी चेंजर से, तो रेट है two point, two point three zero six.
Two three one four seven, और हमारी लाइबिलिटी पड़ी हुई है इस वक्त two three
seven
seven two three पर, ठीक है। हमारा एसेट सॉरी पड़ा है two three seven two three पर, तो जिससे आने थे तेईस सात सौ तेईस, उससे आए हैं तेईस एक सौ सैंतालीस, तो फिर क्या हो गया?
लॉस
फाइव सेवेंटी सिक्स का लॉस है, exchange loss, profit and loss में ले जाओ।
exchange
ये एंट्री रिक्वायर्ड नहीं थी। हम्म, सही है जी। जी क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है,
ए डब्ल्यू
इसको पढ़ते हैं, पाँच मिनट का सवाल है, यहीं कर लेते हैं। अब बोर्ड कौन मिटाए, दो सवाल छोटे छोटे करने हैं, अब फिर मुझे भी तो उठना पड़ेगा।
कोई बात नहीं, रेस्ट ही कर ली चार
तुम क्या कहते हो, उठ जाऊँ फिर?
जैसे आपकी मर्जी।
मैं नहीं उठ, छुट्टी देता हूँ, आसान से सवाल है यार, इधर कर लो,
फिर चलें।
बस दस मिनट और पढ़ लो, दस से पंद्रह मैक्सिमम। आज जल्दी छुट्टी दूंगा जैसे बोला था। आप पाकिस्तानी कंपनी, पढ़ो ज़रा सवाल।
ए
अब पाक पेज वही है, अगला सफ़ा चार सौ पचपन, यहीं पे फिर रहे थे हम, नंबरिंग चल रही है सवालों की। अब Pakistani company whose functional currency is rupee deposited सत्तर into a dollar account, dollar सत्तर into a dollar account on यकम मार्च दो हज़ार अठारह। जी यकम मार्च दो हज़ार अठारह पे कोई मदर का रेड मुझे बताए, यकम मार्च दो हज़ार केड़ा सी अठारह, कि इसकी एंट्री क्या करना पसंद करेंगे, बोलें।
बैंक डेबिट कैश क्रेडिट, बिल्कुल यही है। कैश बैंक डिपॉजिट की यही एंट्री हुआ करती थी बचपन से, कोई नई चीज़ नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन हमने करना है इसको रुपीज़ में, नई चीज़ ये है। और गिवन हमें क्या है?
डॉलर।
डॉलर। कितने डॉलर्स हैं जी?
सेवेंटी।
अरे यार अल्लाह करे मल्टीप्लाई हो। और exchange over the period were rupees one twenty पर डॉलर, पर डॉलर, पर डॉलर। ये ना कहना रुपीज़ के साथ अमाउंट लिखी हुई है, रुपीज़ के साथ मैंने कहा था अगर वन लिखा हो इसका मतलब नॉर्मल हो गया है, बड़ा नॉर्मल सवाल था। नॉर्मल यही लगता है ना, मल्टीप्लाई वाला ईजी रहता है हमें, ऐसा ही है ना, ठीक है, बड़ा ईजी लगता है हमें। तो यकम मार्च को एक सौ बीस रुपये का एक डॉलर है, एक डॉलर इज इक्वल टू एक सौ बीस रुपये। तो कितने डॉलर हमारे पास पड़े हैं?
वन सेवेंटी।
सत्तर।
One twenty.
हर एक डॉलर के अगेंस्ट एक सौ बीस मिल सकते हैं। बोलो,
Eighty four.
थोड़े से डॉलर थे, इतने ज़्यादा सारे पैसे जी। कुछ और तो नहीं होया, कुछ और तो नहीं होया। ओ, company paid an additional बारह डॉलर्स इनटू अकाउंट ऑन तीस अक्टूबर, जिस दिन रेट है पचानवे।
Additional deposit account.
तो तीस अक्टूबर को
Bank debit.
फिर एक और एंट्री पास हुई, बैंक डेबिट कैश क्रेडिट।
Ninety five.
अब कितने डॉलर्स? बारह, और इस दिन रेट पचानवे, छियानवे, छियानवे, पचानवे है जी।
Ninety five. ग्यारह सौ चालीस।
और कुछ पैसे यहाँ से निकाले हों?
नौ ये रही।
नहीं, इसका मतलब ये पैसे हमारे बैंक अकाउंट में पड़े हैं, हमारा असासा है डॉलर्स, ठीक है। अब इनको हमने करना है रीट्रांसलेट, ज़रा जल्दी से करें। रीट्रांसलेशन पे आपको पता है हमें वर्सेस वाली कैलकुलेशन करनी पड़ती है।
बस
शाबाश जी। सत्तर डॉलर इस वक्त इकतीस दिसंबर पे पहुंच चुके हैं सतानवे रुपये पे। बोलो, ठहर जाना यार, टोटल ही कर लेते हैं, सब्र करते। सत्तर डॉलर सतानवे रुपये के हिसाब से कितने के हो गए? पुराने वाला काम तो कर लें। सेवन नाइन, नहीं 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 नहीं, अच्छा seven six seven nine zero, ये न्यू है वर्सेस ओल्ड एटी फोर हंड्रेड।
Six seven seven nine zero
हमारा असासा था भाई, कम हो गया,
चौरासी सौ क्रेडिट
ये न्यू है, न्यू, हाँ कम तो नहीं हुआ, न्यू, और ये क्या है? ओल्ड।
सर नो प्लस है
पक्की बात है, श्योर, ओके ठीक है। यानी कि फ़ायदा नहीं नुकसान ही है। हमारे पैसे पड़े पड़े ही, मतलब हमारा, हमारे पास जो डी है, मतलब हमारे लिए वैसे अच्छी बात है, अंदर की बात पूछें तो, लेकिन जिसने डॉल जिसने डॉलर रखे हुए हैं उसके लिए, उससे पूछो ना, उसके लिए ये दुख की बात है, ठीक है।
कम हो डी वैल्यू उनकी
खैर आपने यहाँ पे लिखा दुख, दुख को क्या कहते हैं?
एक्सचेंज
लॉस। लॉस कितना? सोलह सौ दस का। उसके बाद मज़ीद जो बारह डॉलर आपने बाद में डाले थे, ठीक है, वो भी अब सतानवे के हो गए, यानी ग्यारह चौंसठ, जबकि ये जब आपने यहाँ पर रखे थे उस वक्त आपने ग्यारह सौ चालीस रुपये देकर इनको लिया था, ये ओल्ड और न्यू, तो यहाँ पर आपके, आपके एसेट में इंक्रीज़ आया है, यहाँ पर क्या है?
इस पे गेन ग्यारह चालीस इस पे गेन गेन चौबीस
गेन। अब गमों और खुशियों को नेट कर, करें तो क्या बच रहे हैं?
नट नौ लॉस
गम ही बच रहे हैं जी। जी वन फाइव एट सिक्स। कभी तो खुशियाँ आएंगी, इतनी आएंगी कि सारे गम ही नेट हो जाएंगे जी। इसकी एंट्री फरमा दें, क्या होती है?
Exchange loss debit bank credit
exchange loss debit और बैंक क्रेडिट। वेरी गुड, वन फाइव एट सिक्स है ना आसान स्टैंडर्ड? बस ठीक है भाई, क्या है मतलब आसान नहीं है, बस ठीक है, हाँ ठीक है। अच्छा जी, इधर देखें, इसका एक शॉर्टकट भी है, और शॉर्टकट ये है कि बैंक का लेजर बना लो। याद है investment property, fair value gain loss निकालने के लिए इस तरह से लेजर बनाते थे, अभी दोबारा याद भी करवाना है, वो याद करवा के फिर छुट्टी है जी।
yes sir yes
पैसे रखवाए इस बैंक में, एंट्री की bank debit cash credit, कितने डॉलर्स थे और इस दिन एक सौ बीस रुपये का डॉलर था।
cash credit seven days एक सौ
क्या अमाउंट अभी आई थी?
चौरासी सौ
एटी फोर हंड्रेड। उसके बाद फिर हमने बारह भेजे, एसेट डेबिट कैश क्रेडिट,
फिर एडिशनल बारह हाँ जी ट्वेल्व नाइन्टी फाइव ग्यारह सौ चालीस।
डॉलर ट्वेल्व। इस दिन ये पचानवे का था, ग्यारह सौ चालीस। अब इधर देखना बच्चों सारे, मैं कह सकता हूँ कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार जो भी है साल अठारह, इस पर मेरे पास एटी टू डॉलर हो गए।
Yes eighty two yes
पक्की बात है, कह सकता हूँ, लेकिन यहाँ ना कहूँ, थोड़ा सा इधर रख के कह लूँ तो डॉलर एट्टी टू और ये सारे के सारे नाइन्टी सेवन के हो गए हैं, तो seven nine five four.
ninety seven Seven nine five five four
आप बैलेंसिंग फिगर किस तरफ आ रही है चेक कर लो, कितनी,
credit side one five eight
डायरेक्ट ये बात आ जाती है, ठीक है। बैंक बैंक का लेजर क्रेडिट हो रहा है और प्रॉफिट एंड लॉस डेबिट होगा एक्सचेंज लॉस से, ठीक है। डन हो गया जी।
जी सर
ये हमने कौन सा क्वेश्चन कर लिया जी?
ग्यारह।
अच्छा, अच्छा। चलें जी अब अगली बात। अच्छा जी, आपकी किताबों के एंड पे ना ये कुछ हैंड रिटन पेजेस होंगे,
जी सर।
इनकी नंबरिंग कोई नहीं हुई हुई, बस हिम्मत करके इसमें से देखना है। आई एस ट्वेंटी वन की हेडिंग होगी, नंबरिंग नहीं है। आई एस ट्वेल्व आ गया, ये नंबर फाइव, नंबर फाइव यही है, फॉरेन करेंसी के हैंड रिटन पेजेस।
सर ये रहा फाइव के बाद।
उसको छोड़ दें आप, बस पता लग गया कहाँ पे, अब बस बंद कर दें, ठीक है। आपको अभी तक पता ही नहीं लगा था।
अच्छा।
आपको याद हो या ना याद हो, मुझे सारा याद है ये। अगर आपने लैंड बिल्डिंग को सेल के लिए होल्ड किया हुआ है तो आई एस टू लगता था इन्वेंट्रीज।
इन्वेंट्री।
अगर आपने इसको होल्ड किया हुआ है फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेज तो आई एस सिक्सटीन का प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, और अगर आपने इसको हेल्ड किया हुआ है फॉर रेंटल, फॉर कैपिटल और बोथ तो I S forty investment property.
फिर रिकग्निशन क्राइटेरिया सेम IAS 16 वाला था, दो शर्तें हैं, रिलायबली मेजर हो सके कॉस्ट और future benefits probable. Initial measurement बिल्कुल उसी तरह से एट कॉस्ट थी, और कॉस्ट के अंदर परचेज प्राइस वो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट को हमने ऐड करना होता था, ठीक है।
Subsequent.
अगली बात, सब्सिक्वेंट मेजरमेंट पे यहाँ पर दो मॉडल्स अवेलेबल थे, एक कॉस्ट मॉडल, दूसरा Fair value model.
Fair value model, cost model. Fair value और fair value.
Cost model में हम डेप्रिशिएट करते थे, फेयर वैल्यू पे नहीं ले जाते थे, और फेयर वैल्यू मॉडल में हम फेयर वैल्यू पर ले जाते थे, गेन लॉस प्रॉफिट लॉस में रिकॉर्ड करते थे और डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड नहीं करते थे।
डेप्रिशिएट करते Don't depreciate. डेप्रिशिएट नहीं करते। नहीं करते।
ये बातें यहाँ पे लिखी हुई मिलेंगी आपको। इनिशियल रिकग्निशन रिकॉर्ड तब करना है जब ये दो शर्तें पूरी हो जाएं। मेजरमेंट इनिशियल किस पे होगी? एट कॉस्ट, जिसमें इंक्लूड करनी है necessary cost such as professional fee etcetera. अच्छा, ये नहीं सिर्फ प्रोफेशनल फी, मतलब लैंड बिल्डिंग की कॉस्ट के अंदर फिर ये चीज़ें ऐड कर लेना, ट्रांसफ़र फी, प्रोफेशनल फीस, किस्म की चीज़ें, ठीक है। सब्सिक्वेंट मेजरमेंट में कॉस्ट मॉडल है और फेयर वैल्यू मॉडल है, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व करते हैं, इसको यहीं देखते हैं और अगला सवाल फिर सॉल्व करेंगे, ठीक है। लैंड बिल्डिंग इस परचेज ऑन यकम जनवरी ग्यारह फॉर सत्तर, जिसमें तीस लैंड का पोर्शन है। लाइफ ऑफ बिल्डिंग दस साल है, फेयर वैल्यू प्रॉपर्टी की इकतीस दिसंबर ग्यारह पे पचानवे हो गई है और बारह पे पैंसठ हो गई है। जनरल एंट्रीज करनी है ग्यारह और बारह की, अज्यूमिंग कॉस्ट मॉडल है। अब ये नहीं एक एक करके देखते रहें बाद में। कितने की प्रॉपर्टी खरीदी है? सत्तर की। Entry investment property debit cash credit सत्तर। फिर ये कॉस्ट मॉडल है तो डेप्रिशिएट करना है, सत्तर को डिवाइड करेंगे दस, सत्तर को नहीं, लैंड भी बीच में पड़ा है तीस, तो चालीस को डिवाइड करेंगे दस से, चार रुपए की डेप्शन आएगी, depreciation expense debit, accumulated depreciation credit.
नो सर। लैंड भी है, लैंड भी नॉन।
बारह में भी इसी तरह से। तो कॉस्ट मॉडल की खसूसियत show asset in balance sheet at cost less accumulated depreciation and impairment loss if any, okay. दूसरा profit and loss will show depreciation expense. याद आया कुछ?
Yes sir.
ये बात तेज़ लग रही है तो मैं सवाल करवा देता हूँ, ये बहुत सिंपल बात बेटा, क्लियर हुई ये बात?
नहीं sir. Yes sir.
याद आ रहा है सबको थोड़ा थोड़ा?
Yes sir.
Okay. फेयर वैल्यू मॉडल के अंदर हम एहतियातन शॉर्टकट, ये भी बता रहा था, शॉर्टकट में ये लेजर बना लेते थे, ठीक है। बहरहाल पहली entry investment property debit cash credit same, लेकिन डेप्रिसिएशन की बजाय ये रेंट पे फेयर वैल्यू गेन लॉस निकालते थे। तो cash debit investment property credit, investment property debit cash credit सत्तर से मैं बेच दी थी। अब ये सत्तर होता था और क्लोजिंग पचानवे जो गिवन होती सवाल में, दोनों का डिफरेंस पच्चीस। ये क्या है?
Balance gain
Investment property debit gain credit, profit and loss credit, कोई डेप्रिसिएशन नहीं। अगले साल ओपनिंग बना, क्लोजिंग उन्होंने बताया हुआ है पैंसठ, तो डिफरेंस इस तरफ आ गया तीस रुपये का, तो profit and loss debit investment property credit.
loss
खसूसियत, खसूसियत Show asset in balance sheet at fair value, profit and loss will show gain loss due to fair value adjustment, do not depreciate.
Gain loss. Don't
ठीक है, अब ये सवाल कर लेते हैं। ये सिर्फ कौन सा मॉडल है जी, इसको फेयर वैल्यू मॉडल पे रखते हैं। ठीक है, चलो कोशिश करते हैं यहीं भी कर लेंगे, सिर्फ ये मिटा देना स्केड्यूल में, ज़्यादा टाइम ना लगाना जी। We purchased a property in US, वाह भाई वाह, for capital appreciation costing thirty dollars on यकम जनवरी पंद्रह। इस दिन एक यूएस डॉलर कितने का है? एक सौ तीस रुपये का। अब ये मिक्स हो गए, आई एस फोर्टी और आई एस ट्वेंटी वन मिक्स हो गए, ये वहाँ पे नहीं पड़ा था इसलिए ये सवाल कर रहे हैं। ओके जी, तो मैं लेजर ही बना लेता हूँ, एंट्रीज वहीं से कर लेंगे फिर, ठीक है ना, एंट्रीज तो वहाँ हुई भी पड़ी है। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी का लेजर बनेगा नहीं बनेगा?
बनेगा।
फेयर वैल्यू मॉडल है तो बना लिया करते हैं हम, ठीक है। कॉस्ट मॉडल पे क्या करना है पता ही है आपको, इजी है इसलिए फेयर वैल्यू मॉडल पे देख रहे हैं, ठीक है। यकम जनवरी पंद्रह पे तीस डॉलर की प्रॉपर्टी खरीदी है, एंट्री बदल जाएगी, फेयर वैल्यू मॉडल में भी एंट्री यही रहेगी ना, asset debit investment property debit, किस दिन जी?
No sir.
यकम जनवरी पंद्रह पे, और कैश क्रेडिट कितने डॉलर्स पे किए हैं? थर्टी।
Thirty dollar.
और इस दिन एक डॉलर कितने रुपए का है?
One thirty.
सवाल ने बताया हुआ एक सौ तीस रुपये, ठीक है, इंटू वन थर्टी।
One Three nine double.
अच्छा वैसे एक और तरीका बताऊं, आसान तरीका, ये बाद में देख लेंगे, ये मैं मुश्किल सवालों की तैयारी करवा रहा हूँ। आगे हमने लोन को देखना है, किस्तों वाला लोन होगा, ईद के बाद आओगे ना तो एक लोन होगा, वो किस्तों में पे होगा, उसका भी अमोर्टाइजेशन स्केड्यूल बनेगा, जैसे लीज का बन रहा था, लोन का बनेगा बड़ा, और वो लोन भी फॉरेन करेंसी वाला होगा, जैसे हमारे ऊपर लोन्स पड़े हुए हैं। बड़े मज़े के सवाल हैं, ठीक है ना, तो ईद के अगले दिन आ जाना। अच्छा जी, मज़ीद मुझसे पूछ लेना फिर अगर जी। तीस डॉलर की हमने प्रॉपर्टी खरीदी, आगे वो कहता है ऑन इकतीस दिसंबर पंद्रह ये बढ़ के कितनी हो गई? सत्तर। इकतीस दिसंबर पंद्रह कैरी डाउन किधर पहुंच गया जी? सत्तर, ठीक है।
यकम जनवरी सोलह ब्रॉड डाउन तो वही उठा कर लिख लेंगे ना यहाँ पे, ठीक है। और इकतीस दिसंबर सोलह पर कैरी डाउन, कैरी डाउन पच्चीस आ गया, ठीक है। अब करना सिर्फ ये है, सवाल में स्पॉट रेट्स गिवन होंगे, उठा के वो लगाई जाने, सिंपल। यकम जनवरी पे एक सौ तीस था, इकतीस दिसंबर पे एक सौ पैंतीस था। ये फेयर वैल्यू भी है, ये फिर रूल इंशाल्लाह लिखवाऊंगा, अभी आज रूल नहीं लिखवा रहा तो छुट्टी देने लगा हूँ, ठीक है ना। इसमें ना दो चीज़ें इकट्ठी जा रही होंगी, एक एक्सचेंज गेन लॉस भी ऑटोमेटिकली, दूसरा फेयर वैल्यू गेन लॉस भी। लेकिन हमने इनको अलग करने, हमें, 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 हमें इनको अलग करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि दोनों ने जो प्रॉफिट एंड लॉस में जाना है।
डॉलर में
हम पीपीई वाला सवाल करेंगे ना, जिसमें रीवैल्यूएशन मॉडल होता है, उसके अंदर शायद आप सोचो, सोचने मजबूर हो जाओ कि रीवैल्यूएशन सरप्लस हो जाता था ओसीआई में और ये एक्सचेंज गेन लॉस जाता है, वहाँ फिर रूल बताऊंगा करना क्या है।
जी सर। उसको ओ सी आई ओ सी आई।
फिलहाल इसमें तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, रूल इसका भी लिखेंगे उसके साथ ही, लेकिन इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो one thirty,
Thirty nine hundred.
Thirty nine hundred हो गया, और ये
जी सर।
Nine four five
इस वक्त इकतीस दिसंबर पे
Nine four five zero.
पैंतीस।
ये One thirty Five जी,
One thirty five. Five.
Nine four five zero.
Nine four five zero.
Nine four Five zero जी, अन्ना ही गेन आ गया,
Five. जी sir. Triple five zero.
Triple five तो ज़ीरो, यानी सब कुछ आगे ज़ीरो लग जाता है, यानी ज़ीरो मौत है, मल्टीप्लाई जिससे हो जाए, मौत जिससे मल्टीप्लाई करो ज़ीरो हो जाता है ना सब कुछ जी।
Zero. जी। ट्वेंटी।
आगे ये क्लोजिंग चौरानवे पचास ओपनिंग बना लो, और इकतीस दिसंबर कितना One thirty two, One thirty two,
यही है। Twenty five one thirty two. Double two double zero.
Double
Double two double
तो double three Double zero,
double zero.
Six one five
six one loss आ गया, six one five
Five loss zero.
Exchange Loss, यहाँ पर आया था एक्सचेंज गेन।
Loss. Sir इसको सबको एक्सचेंज लॉस कहते हैं।
हाँ
वैसे तो दूसरा रीवैल्यू वाला भी फेयर वैल्यू गेन लॉस भी तो है।
हाँ हाँ, इसको आप फिलहाल कुछ ना कहो, चलो ये लो, प्रॉफिट एंड लॉस में तो जाना है ना, मैं, मैं उसका नाम रख लेंगे इंशाल्लाह।
फेयर वैल्यू वाला भी तो है।
नाम इसका क्या रखना है, वैसे नाम इसका फेयर वैल्यू गेन रखना है, एक्सचेंज गेन लॉस नहीं रखना, ठीक है ना। लेकिन मैं फ़िलहाल सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस लिख रहा हूँ, फिर जब रूल लिखवाऊंगा ना तो तब क्लियर कर लेंगे। फ़िलहाल सिर्फ क्या है, देखो इसमें ये तीस से सत्तर पे गया, कम भी हो सकता था, fair value gain loss भी आ रहा है, साथ ही ये भी चेंज हो रहे हैं,
फेयर वैल्यू गेन है yes एक्सचेंज
ठीक है, ऐसे ही इस दिन ये सत्तर डॉलर वन थर्टी फाइव वाले पड़े थे, ये भी चेंज हो रहा है और ये भी, तो दोनों ही आ रहे हैं, ठीक है ना।
एक सौ पैंतीस। जी सर।
तो फिलहाल बस दोनों को प्रॉफिट एंड लॉस में, अभी तो लड़ाई भी कोई नहीं है।
जी सर पीपी
लेकिन एक बात और जाते जाते सुन लो, अब दिल कर रहा है ये भी कर ही दूँ। हमने अभी कल परसों ही बात की है, कल की है बात गालिबन, कल ही तो शुरू किया है। इन्वेंट्री हो गई, पीपीई हो गया, ये नॉन मॉनेटरी एसेट्स हैं, इनको रीट्रांसलेट नहीं करना।
नहीं
तो इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी क्या है?
नॉन मॉनेटरी है।
ये भी तो नॉन मॉनेटरी है, फिर इसको क्यों कर रहे हैं?
फिर
उसकी वजह फेयर वैल्यू मॉडल है। ये इंशाल्लाह सारी बातें करूँगा मैं, अभी सिर्फ जहन बना के भेज रहा हूँ। कॉस्ट मॉडल होता तो कभी भी इसको ना छेड़ते, बस पेएबल रिसीवेबल को करते हैं।
जी सर।
इसकी यहाँ मजबूरी ये बनी कि हमें ईयर एंड वाली फेयर वैल्यू पर उठाकर लाना पड़ा। जब ईयर एंड वाली फेयर वैल्यू पर उठाकर लाए तो फिर ईयर एंड वाला रेट भी लगाना पड़ा। इस वजह से ये रीट्रांसलेट होता हुआ नजर आ रहा है। दरअसल ये रीट्रांसलेट नहीं हो रहा, दरअसल इसको फेयर वैल्यू पर लेकर जा रहे हैं, साथ में रीट्रांसलेट भी हो जाता है, ठीक है। यानी अगर यही कॉस्ट मॉडल होता ना जी, कॉस्ट मॉडल होता तो एसेट उनतालीस सौ का आना था, बस उनतालीस का ही रहना था, बस वही डेप्रिशिएट होता रहता होता रहता, ठीक है।
डेप्रिशिएट ही होना।
अब एंट्रीज क्या बनी? पहली entry investment property debit cash credit उनतालीस सौ, फिर investment property debit profit and loss credit, बस प्रॉफिट एंड लॉस जो सी भी चीज़ है, प्रॉफिट एंड लॉस क्रेडिट पचपन पचास।
Cash credit debit profit and loss credit. जी sir.
ओपनिंग क्लोजिंग ओपनिंग की कोई एंट्री नहीं होती। फिर
Profit and loss debit.
profit and loss debit investment property credit, ठीक हो गया जी, ठीक है जी। ये लेजर भी बना हुआ है, एंट्रीज भी हुई हुई हैं। एडवांस ईद मुबारक, ज़िंदगी रही तो ईद के बाद होगी मुलाकात। अल्लाह हाफिज़।